Hello everyone, this is Satpal and you are watching option seller. और देखिए, कल के वीडियो में मैंने आपके साथ शेयर किया था ट्रेडिंग के छह सिंथेटिक कॉम्बिनेशन कि ट्रेडिंग में आप सिंथेटिकली किस तरह से ट्रेड कर सकते हो, मतलब बिना उस पोजीशन को आउटराइट मार्केट में ट्रेड किए और उसके इक्विवेलेंट पोजीशन आप किस तरह से बना सकते हो कि कॉल ऑप्शन को आपको बाई भी करना है लेकिन उसको बिना बाई किए और किस तरह से आप दूसरी पोजीशंस के थ्रू और इस कॉल ऑप्शन को बाई कर सकते हो। ये चीज़ मैंने आपके साथ शेयर की थी। इस तरह के छः कॉम्बिनेशन मैंने आपके साथ शेयर किए थे। तो देखिए, ऑलरेडी मैं इस पर वीडियो बना चुका था इसलिए मुझे उसकी ज़रूरत नहीं लगी, लेकिन मुझसे बहुत सारे सवाल पूछे गए इस पे कि इसकी ज़रूरत क्या है, कि सिंथेटिक कॉम्बिनेशन जो आप बता रहे हो इसकी ज़रूरत क्या है, कब हमें ये ट्रेड करना चाहिए। तो मैं उसी वीडियो में ये चीज़ एक्सप्लेन कर देता, लेकिन क्योंकि ये मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका था इस वजह से उस वीडियो में मैंने ये चीज़ नहीं डाली। लेकिन क्योंकि आपने इतने सारे सवाल पूछे तो I thought कि चलिए एक वीडियो बनाता हूँ और वहाँ पर मैं ये बताता हूँ कि क्यों आपको सिंथेटिक पोजीशंस ट्रेड करनी चाहिए, इसका क्या यूज़ होता है। चलिए तो अब आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को बहुत ज़्यादा लंबा मैं नहीं खींचूंगा, वीडियो को छोटा रखूंगा और आपको जल्दी से बता देता हूँ कि सिंथेटिक पोजीशन आपको क्यों जाननी चाहिए, कैसे आप इनको यूज़ कर सकते हो। तो देखिए, इसके पीछे के दो तीन रीज़न है जिस वजह से मैंने वीडियो बनाया था। सबसे पहला रीज़न तो ये है कि आपके ऑप्शंस की अंडरस्टैंडिंग के लिए आपको पता होना चाहिए। देखिए, अगर आप ऑप्शंस को ट्रेड करते हो तो आपको पता होना चाहिए, ये ऑप्शन की बारीकियां हैं जो आपको पता होना ही चाहिए। मतलब लेट से आप कॉल ऑप्शन बाय करते हो तो आप इसको किस तरह से कर सकते हो कि आपने आउटराइट मार्केट में जाके कॉल ऑप्शन बाय कर लिया, ये एक तरीका है। लेकिन इसके अलावा अगर आप एक फ्यूचर को बाय करके और एक पुट ऑप्शन को बाय कर लेते हो तो ये भी कॉल ऑप्शन को बाय करने के इक्विवेलेंट हो गया। तो अगर आप ऑप्शंस को ट्रेड करते हो तो आपको ये पता होना चाहिए कि अगर मैं फ्यूचर को बाय करके और पुट ऑप्शन को बाय करता हूं तो इसका मतलब बेसिकली यही है कि मैंने कॉल ऑप्शन को बाय किया है। वहां पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि अगर किसी ने ये पोजीशन ले रखी है तो अब आप सोच रहे हो ये एक नई पोजीशन है। नहीं, अगर इस कॉम्बिनेशन को मार्केट में ट्रेड किया जा रहा है तो it is as good as buying a call option. तो इस वजह से एक तो आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आपको पता होना चाहिए कि कोई भी कॉम्बिनेशन है वो किस दूसरी पोजीशन के इक्विवेलेंट है। अगर आप ऑप्शंस को ट्रेड करते हो तो ये अंडरस्टैंडिंग आपकी एटलीस्ट होनी चाहिए। तो एक तो आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए मैंने ये चीज़ बताई है। दूसरा इसका रीज़न ये है कि सिंथेटिक पोजीशन जो होती हैं ये एक अपॉर्चुनिटी क्रिएट करती हैं, आर्बिट्राज अपॉर्चुनिटी। अब आपका सवाल होगा कि आर्बिट्राज अपॉर्चुनिटी किस तरह से क्रिएट करती हैं। तो देखिए, आर्बिट्राज अपॉर्चुनिटी क्रिएट करने का मतलब क्या हो गया कि सेम पोजीशन है लेकिन उनके प्राइजेज में डिफरेंस है कि आप एक कॉल ऑप्शन को बाय कर सकते हो या आप एक फ्यूचर को बाय करके पुट ऑप्शन को बाय कर सकते हो। जब आप फ्यूचर को बाय करके और पुट ऑप्शन को बाय करते हो तो ये भी कॉल ऑप्शन को बाय करने के इक्वली हो गया। अब आप दोनों जगह देखिए, एक जगह आप आउटराइट कॉल ऑप्शन को बाय कर रहे हो, एक जगह आप फ्यूचर को बाय करके और पुट ऑप्शन को बाय कर रहे हो। अब आपका इफेक्टिव बाइंग प्राइस है उसमें थोड़ा सा डिफरेंस अगर आपको नजर आता है तो ये आपका रिस्क फ्री प्रॉफिट हो सकता है। कैसे? मान लीजिए आप कॉल ऑप्शन बाय करते हो, वो वन हंड्रेड रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा है, आपको सौ रुपये देने पड़ रहे हैं उस कॉल ऑप्शन को बाय करने के लिए।
लेकिन अगर आप उस कॉल ऑप्शन को सिंथेटिकली बाई करते हो, एक फ्यूचर को बाई करके और पुट ऑप्शन को बाई करते हो, तो आपका जो इफेक्टिव प्राइस है वो लेट से 96 या 97 रुपीज़ आ रहा है। तो यहाँ पे आपको सौ रुपये देने पड़ रहे हैं और सिंथेटिकली आपको 97 रुपीज़ ही देने पड़ रहे हैं। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, आप सिंथेटिकली इस कॉल ऑप्शन को बाय करोगे, एक फ्यूचर को बाय करके और पुट ऑप्शन को बाय कर लोगे सिंथेटिक वे में, जहां पे आपका बाइंग प्राइस 97 रुपीज़ आ रहा है। तो 97 रुपीज़ पे करके और आपने सिंथेटिकली इस कॉल ऑप्शन को बाय कर दिया और मार्केट में जो कॉल ऑप्शन 100 रुपीज़ पे ट्रेड हो रहा है उसको जाके आपने सेल कर दिया। तो आपने बाई 97 पे किया है और सेल 100 पे किया है, तो यहाँ पे तीन रुपए का जो आपका प्रॉफिट है ये रिस्क फ्री हो गया, इसको बोलते हैं आर्बिट्राज। तो देखिए आर्बिट्राज का नाम अभी तक आपने स्टॉक के जो प्राइस में डिस्क्रिपेंसीज होती हैं उसी में सुना होगा, लेकिन अगर आप सिंथेटिक पोजीशंस को ट्रेड करते हो तो वहां पे भी आर्बिट्राज अपॉर्चुनिटी क्रिएट होती हैं जिसका आप फायदा उठा सकते हो। तो दूसरा ये रीजन है कि आर्बिट्राज अपॉर्चुनिटी जो क्रिएट होती हैं उनको ट्रेड करने के लिए आपको सिंथेटिक पोजीशंस का पता होना चाहिए, ये दूसरा रीजन है। चलिए अब मैं आपको तीसरा और सबसे ज़रूरी पॉइंट बताता हूं कि मैंने Last Video क्यों बनाया, वहां पे वो सिंथेटिक कॉम्बिनेशन थे वो मैंने आपको क्यों बताए। तो देखिए मैं आगे एक वीडियो लेके आने वाला हूं, काफ़ी एक्सक्लूसिव वीडियो मैं लेके आऊंगा जिसमें मैं आपके साथ एक स्ट्रेटजी शेयर करूंगा कि किस तरह से आप ट्रेड कर सकते हो विद नो डाउनसाइड रिस्क, कि आपका डाउनसाइड में कोई भी रिस्क नहीं है। इस तरह की स्ट्रेटजी मैं आपके साथ एक शेयर करूंगा। तो वहां पे वो स्ट्रेटजी शेयर करने के लिए ज़रूरी है कि आपको पता होना चाहिए कि सिंथेटिक पोजीशन क्या होती है। तो वो जो स्ट्रेटजी मैं आपके साथ शेयर करूंगा उसको आप अच्छे से समझ पाओ, उसकी फाउंडेशन के लिए ये वीडियो मैं लेके आया था जहां पे मैंने आपको डिफरेंट कॉम्बिनेशन बताई सिंथेटिक वे में आप किस तरह से ऑप्शंस को ट्रेड कर सकते हो। तो इस वजह से उस वीडियो से पहले और ये वीडियो मैं लेके आया ताकि आपको मैं बता पाऊं कि synthetic options क्या होते हैं और कैसे आप इनको ट्रेड कर सकते हो बिना मार्केट में आउटराइट एक पोजीशन लिए, और आप किस तरह से सिंथेटिकली उस ऑप्शन को ट्रेड कर सकते हो, ये मैंने आपको समझाने की कोशिश की। तो अगला जो वीडियो मैं लेके आऊंगा जहां पे वो स्ट्रेटजी मैं आपके साथ शेयर करूंगा वहां पे आप इस चीज़ के साथ रिलेट कर पाओगे। तो चलिए ये एक छोटा सा वीडियो मैंने बनाया ताकि आपको समझा पाऊँ कि synthetic options होते हैं वो क्यों ज़रूरी होते हैं, क्यों आपको समझना चाहिए और क्यों मैं वो वीडियो लेके आया जहां पे मैंने आपको बताया कि आप ऑप्शंस को सिंथेटिक वे में किस तरह से ट्रेड कर सकते हो। क्योंकि आपके इतने कमेंट्स आए जहां पे आप लोगों ने पूछा कि इसकी ज़रूरत क्या है जब हम आउटराइट मार्केट में ऑप्शन को बाई कर सकते हैं तो सिंथेटिक वे में हमें क्यों ट्रेड करना चाहिए। तो उसका एक छोटा सा जवाब ये मैंने आपको दिया है। बाकी जो नेक्स्ट वीडियो लेके आऊँगा उसमें आप समझ जाओगे, वहाँ पर आप इस चीज़ को रिलेट कर पाओगे। तो चलिए अब आज के इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। Thank you so much for watching the video. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो मेक श्योर आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। This is Satpal signing off.